हेलो स्टुडेंट एंड हेलो एब्रीवन मैं प्रसांद कनोजे असिस्टेम प्रोफिसर जुला जी गवर्मेंट नागरिक कल्यान महावित आले नन्नी नगर तूर्ग छक्तित गड़ से आज का हमारा टापिक है ब्यासी फर्स्ट इयर के पेपर दो के यूनिट दो से आइडेंटिफिकेशन आप प्वाइजनस स्नेक और यह जो टापिक है काफी इंट्रेस्टेट टापिक है आप सभी भली बाती स्नेक से परचित है तो आज हम इस प्रेजेंटेशन के माध्यम से स्नेक के जो जहरी ले सर्प हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे उनका इडेंटिफिकेशन करेंगे कि कैसे प्वाइजनस स्नेक होते हैं और नान प्वाइजनस स्नेक को कैसे पहचाना जा सकता है स्नेक जो है विशेश प्रकार के प्राणियों के एक समूव होता है जो कि फाइलम रेप्टिलिया में पाया जाते हैं और इनकी जो आडर है वो आफिदा है करीब तीन हजार लिविंग स्नेक की वर्ड में पाई जाती है और इस तीन हजार इस्पिसीज में तीन सो तीस इस्पिसीज जो है इंडिया में पाई जा रही है और इस तीन सो इसपिसीज ईन्डिया में पाई जाती है और तीन हजार जो वर्ड में पाई जाती है उसमें से तीन सो इस्पिसीज जो है वो प्वशनस होती है और इंडिया में जो 330 species पाए जाती है उसमें से 69 species जो है वो poisonous है और आउट आफ 69 इन 69 species में 29 species जो है वो है sea snakes ये highly poisonous होते हैं और जो 40 बचते हैं वो land में पाया जाते हैं जमीन में पाया जाते हैं terrestrial habit वाले इसने एक्स है ये जो इसने एक्स हैं ये poisonous होते हैं तो कुल मिला के मात्र लगभग 40 species ही है जो जहरीली है और हम लोग साप को देखकर सभी लोगे समझ जाते हैं कि ये जहर वाला होगा जहरीला है काफी डर लगती है बात भी सही है भारत में ही केवल साथ हजार से बारह हजार लोग की मित्तिव जो है साल भर में इसनेक बाइट से हो जाती है और ये देखा गए है कि सनेक बाइट से मरने वाले अधिकांस लोग नान पोईजनेस सनेक के काटने से मर जाते हैं वो भी डर के मारे और ये भी जरूरी है कि पोईजनेस सनेक से डरना भी जरूरी है परंतु उनमें से अधिकांस तह मनुस्य के लिए हानी रहित सांप होते हैं जो मनुस्य को लाब भी पहुँचाते हैं दुर्भाग वस सर्पों के पति हमारा अधिक्तर डर मात्र अज्यान और निराधार अंधिविस्वासों पर आधारित है अतव विसेले और विसीन सर्पों की पहचान करना आती आवस्यक है लोगों की इनकी पहचान के बारे में ठीक से ग्यान हो तो केवल भै के मारे मरने वालों की संख्या कम की जा सकती है तो आज हम इस चेक्टर में प्वाइजनस स्नेक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और एकार्डिंग टू दे इस्टिमेट आप डवलो एचो एबाउट 30,000 तो 40,000 परसंट डाई स्नेक बाइट एबरी यर इन दे वर्ल्ट 40 से 30 से 40,000 व्यक्ति जो है पूरे वर्ल्ड में स्नेक बाइट से ऐसी मर जाते हैं तो ये काफी important part है और आप लोगों को इसके बारे में जानकारी हासिल करना बहुत जरूरी है तो जो प्वाइजनस स्नेक्स हैं उनका identification कैसे किया जाता है यहाँ पर मैं कुछ points आपको बताऊंगा और उस points के आधार पर हैं पहचाम सकते हैं कि ये इसनेक है वो poisonous है कि non poisonous है तो कुछ है इसमें following features हैं जिसको अपन ध्यान से देखेंगे पहला point है the nature of snack bite अगर snack का जो काटने का जो तरीका है अगर दिखाये गए चित्र यहाँ पर देखें यहाँ पर तीन चित्र लगे हुए है त्रीन डायग्राम हैं तो यह तीन परकार के mark लगभग बनते हैं तीन परकार की यह रचनाएं उसके सरीर में दिखाई देती हैं जिससे हम यह proof कर सकते हैं कि यह जो सर्प काटा है जो snack काटा है वो poisonous वाला है कि non-poisonous वाला है यदि poisonous snack bite करता है तो इसकीन में एक या दो छेट दिखाई देते हैं या कभी-कभी लंबा चीरा दिखाई देता है यदि तो अच्छा पर उप्रोक्त मार्क दिखाई दे तो वो poisonous snack का bite होता है अब यहां पर देखिए यह एक poisonous snack का bite है यहां पर यह दोनों तरफ दो इसपाट अलग से दिखाई दे रहे हैं इसका मतलब यह कि उस poisonous snack में दो फंग थे दो जहरीले दात थे जिसका वो निसान है यहां पर एक फंग था एक दात था जो कि जहरीले निसान वहां पर छोड़ा हुआ है तो और इसके कारण हम यह प्रूफ कर सकते हैं कि यह दोनों जो है poisonous snack ने काटा है और ऐसा निसान बनता है तो वो जो मार्क है वो non poisonous का है और यदि जो non poisonous snack काटता है तो इसकीन में ब्लड जो है ज़्यादा देर तक नहीं निकलता क्योंकि blood clotting हो जाती है लेकिन जब poisonous snack काटता है तो वहां पर blood जो है बंद नहीं होता एवं ठक्का नहीं जमता यह भी एक पहचान है कि यह इसने poisonous snack ने bite किया है तो यह था the nature of snack bite दूसरा कारण से हम पहचानते हैं from the nature of tail पूँच को देखकर जो snack की जो पूँच देखकर उसके आकार वा सोभाव को देखकर poisonous और non poisonous snack की पहचान आसानी से की जा सकती है यदि पूँच गोल और सक्री होती है तो इसका मतलब यह होता है कि snack जो है इस्थली है एवं poisonous non poisonous दोनों हो सकता है यदि पूँच का आकार चप्टा है पहले case में क्या है अगर पूँच जो है गोल और सक्री है cylinder है cylindrical है तो इस condition में यहां पर देखिए poisonous और non poisonous यह दोनों हो सकता है और यदि इसकी जो टेल है फ्लैट है पतवार की तरह है तो यह जो c snack होगा दोनों तरह से यह फ्लैट है पतवार की तरह है और यह highly poisonous होता है इसको बोलते है poisonous snack अधिकांसर समुद्री snack पाया जाते हैं और यदि पूच में केलकेरियस छले हों जमीन पर रेंगते समय अवाज आती है तो यह भी एक poisonous snack का जो है निशानी है और अगर इस परकार के जो यह structure दिखाई देता है तो यह non-poisonous snack है टेल जो है ज्यादा फ्लैट नहीं है तो इस परकार के structure जो है क्या है non-poisonous snacks है तो यहां पर हमने दिखा है कि फ्लैट अगर structure है तो वो highly poisonous होता है सी snack है और cylindrical है तो pointed है तो यह poisonous भी हो सकता है और non-poisonous दोनों हो सकता है तीसरा करेक्टर लेते हैं यह तीसरा करेक्टर है head से संबंदित from the head snack को head को देखकर हम पहचान सकते हैं यदि snack का head जो है egg-like structure है तो यह snack जो है poisonous और non-poisonous दोनों हो सकता है लेकिन यदि head का structure नासपाती के आकार का है पियर सेब्ड है तो यह है poisonous होगा देखिए यह इस structure में यह snack जो है poisonous होगा और सिर्पर अगर cervical hood बनता है तो यह सर्प जो है विसेला होगा cervical hood इस पैक्टिकल्स बनते हैं ऐसे अगर ऐसा फन में बनता है तो definitely यह जो है poisonous snack की निशानी है फिर चौथा आता है from the cephalic scales of head cephalic scales को हम सीर में देखके पहचान सकते हैं कि यह जहर वाला जहरीला सर्फ है या बिन जहर का है poisonous है और non-poisonous है यदि head पर बड़े shield पाय जाते हैं तो यह poisonous और non-poisonous दोनों हो सकता है परन्तु अगर head पर चोटे-चोटे scales पाय जाते हैं तो इस प्रकार के जो देखिए यह चोटे-चोटे scales है तो इस प्रकार के अगर scales पाय जा रहे हैं तो यह प्रमुक रूफ से poisonous snacks होता है और कुछ जो snacks होते हैं उनके आख और nostril के मद्ध में यह eyes है यहां पर हम इसको clear करते हैं यह eyes है यह nostril है और उनके मद्ध बीच में यह बीच में एक pit बनाता है इसको बोलते है pit यह एक प्रकार का गड़्धा बनता है जिससे जिसको कहा जाता है लॉरियल pit और इस प्रकार का जो snacks है वो highly poisonous होता है यह कहलाता है pit wiper इस प्रकार का इसने क्या कहलाता है pit wiper उसके बाद next point अपन लेते हैं from the third supralabial scale of head यह अपन अभी head से पहचान रहें कि poisonous नान पउजण lesson फॉराम तर्ड सुप्रालेवयर ऊपर क наж पर जो जब्रा इस पर पाए जाने वाले जो स्केलस हैं उसको बोलते हैं सुप्रां ऐसकेज यहां पर बिह बोलते हैं सुप्रार्ण भी ऐल ़े श्केलस यदि तीसरा सूपरालेवियल सील्ड बड़ा हो और आख तथा नॉस्ट्रिल को इसपर्स करे तो इस परकार का जो स्नैक्स है वो पौाइजनस होता है देखो तीसरा पहला यह पहला है यह दूसरा है यह फर्स्ट है यह सेकंड है लेकिन यह जो तीसरा है यह तीसरा जो स्केल्स है किसको टच कर रहा है नॉस्ट्रिल और आइज को यह नेजल है यह आइज है इसको टच कर रहा है बड़ा होकर तो ऐसा जो है definite रूप से poisonous snake होता है और उनके फन में ये इस प्रकार के spectacle structure बनता है ये जो spectacle structure है ये hood बना रहा है, फन बना रहा है और ये पक्का poisonous होता है, ये कोबरा की निसानी है ये कोबरा snack से उसकी निसानी होती है और यदि फन नहीं पाया जाता, परन्तु abdominal, ventral, coral spots पाया जाते है तो भी ये snacks poisonous होता है इसके बाद छटवा है, from the infralabial scales of head infralabial scales जो head में पाया जाता है उसके अधार पर भी हम पहचान कर सकते हैं कि ये poisonous है या non-poisonous है यहाँ पर नीचला जो lower jaw होता है वहाँ पर infralabial तथा इस पर पाये जाने वाले skulls, labials कहलाते हैं यह जो lower jaw है, यहाँ पर infralabial skulls जो है यदि snack में infralabial की संख्या चार होती है और चौथा सबसे बड़ा हो तो poisonous snacks कहलाता है यहाँ पर यह चौथा नमबर देखिए अगर यह बड़ा है तो यह poisonous snacks होता है इस परकार हम from the infralabial skulls के द्वारा भी हम पहचान कर सकते हैं कि यह poisonous है या non-poisonous snacks है उसके बाद next part आता है पहचान करने के तरीका from the vertebrals यह vertebrals क्या होते हैं? पीट के ऊपर डर्सल साइड पर पाया जाने वाले skulls को देखकर हम पहचान करते हैं कि यह poisonous है या non-poisonous है यदि vertebrals बड़े हैं hexagonal structure में है benzene-like structure में है तो यह definitely poisonous snacks होगा देखिए यह structure है benzene के समानी structure बना रहा है यह bandit crat नाम आपने सुना होगा उसका यह structure है और यह highly poisonous structure poisonous snacks होता है उसी परकार from the ventral ventral को भी देखकर हम पहचान सकते हैं कि ventral के अगर scales जो है abdomen में पाया जाते हैं यदि ventral छोटे या बड़े हों तथा लेटरल वर डार्सल से यूनिफार्म में उसरी लगातार मिले हो तो इसना एक जो है non poisonous होता है लेकिन जिस परकार आप डाइग्राम में देख रहे हैं यदि ventral लंबे हो abdominal भाग को cross करते हुए पूरे उपर कोने तक फैलते हो तो इसमें ज़्यादा संभावना poisonous की होती है non poisonous भी हो सकता है देखिए पूरा ventral जो है ऐसा लंबा है और उपर तक कवर करता है तो ये ventral के scales को भी देखकर हम पहचान सकते हैं कि ये snacks poisonous है या non poisonous है तो इस प्रकार हम कुल आठ तरीके से इस snack को पहचानने का तरीका है कि कौन सा जहरीला है और कौन सा बीना जहर वाला snacks है जो कि जानकारी के लिए बहुत important है और आज हमने ये आज इस प्रजेंटेशन के माध्यम से poisonous snake के identification को देखा Thank you Thank you very much